नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। कह रहा है Thefollowinglinegraphshowstheyearly sales, ठीक है, ईयरली सेल्स को ये फॉलोइंग ग्राफ दिखा रहा है। एक्स एक्सिस पे देखिए क्या है, ईयर्स लिखे हुए हैं। अब इसको आप थोड़ा सा बच्चों पढ़ना सीख सकते हो। 2002 में सेल कितनी हो रही है, 4 करोड़ रुपीस की, यानी कि वाई एक्सिस पे हमने क्या दिखाया है, सेल्स इन रुपीस, है ना, कितने की सेल हो रही है भाई, कोई कंपनी कोई प्रोडक्ट वगैरह बनाती होगी तो उसकी सेल होती होगी, ठीक है। तो हर एक साल वो चेक करती है कि भाई 2002 में कितने का सेल हुआ, 2002 में सेल हुआ, ये देखिए मैं पॉइंट्स बना दे रहा हूँ, ये 2002 वाला है, ठीक है ना, ये देखिए 2002 में कितने की सेल है, 4 करोड़ रुपीस की। 2003 में कितने की सेल है, यहाँ पे आप कुछ नहीं आ रहा है तो आप ध्यान से चेक कर सकते हो बच्चों, यहाँ 0 रहा होगा, ठीक, यहाँ 1 रहा होगा, यहाँ 2 है तो यहाँ 3 करोड़ रहा होगा, यहाँ 4 है तो यहाँ 5 रहा होगा, ठीक है, यानी कि 1 1 सेंटीमीटर के गैप पे अगर स्क्वायर ग्रिड हम इसको मान रहे हैं 1 सेंटीमीटर का, ठीक, यानी कि 1 सेंटीमीटर की इसकी लेंथ है और 1 सेंटीमीटर की इसकी ब्रेथ है, ठीक है स्टूडेंट्स। सो, अ, यहाँ पे 1 का ही गैप आ रहा होगा, ठीक है ना। अब ये 3 हो गया, ये 4, ये 5, ये 6 और ये 7, ये अगर 8 है तो इधर कहीं 9 आ रहा होगा, ये 10 है तो इधर कहीं 11 आ रहा होगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ये इस तरीके से, ओके। तो आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी। तो चलिए 2003 में बच्चों कितने की सेल हो रही है, 2003 में 7 की, 2004 में, अ, 6 करोड़ रुपीस की, आप देख सकते हो 2004 में 6 करोड़ रुपीस की, 2005 में 10 करोड़ रुपीस की। एनसीईआरटी में एक आंसर का गलत दिया हुआ है पीछे, ठीक है ना, वो गलती से मिसप्रिंट हो गया है, कोई बात नहीं। 2006 में कितने की सेल हो रही, 8 करोड़ रुपीस की, ओके। चलो अब क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा Thefollowinglinegraph show, uh, shows the yearly sales figure of a manufacturing company. Question number 1 A part, what were the sale in 2002? 2002 में सेल कितने की थी बच्चों, यानी कि पार्ट ए का फर्स्ट आंसर यहाँ पे हम कर रहे हैं 2002 में। तो बच्चों 2002 में आ जाइए, कितने की सेल थी, साफ साफ आपको दिखाई पड़ रहा है, फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए ये 2002 है आपका, ये देखिए ये 2002 है, और यहाँ से वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करोगे ये इस तरीके से, करेक्ट। यहाँ पे आ जाओगे आप, ओके, यहाँ पहुँच गए। अब यहाँ से वाई एक्सिस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, ये बातें मैंने आपको खूब सिखाई, तो आप कहाँ पहुँच जाओगे, 4 पे, समझे, ये ऐसे, ठीक है। ये लीजिए, यानी कि 2002 में सेल कितने की, 4 करोड़ रुपीस की, तो हम लिख देंगे 4 और करोड़, यूनिट जरूर लिखिएगा, ठीक है, रुपीस 4 करोड़ कैसे लिखेंगे, और रुपीस का आप सिंबल भी बना सकते हो, कोई दिक्कत है नहीं बच्चों, सिंबल हमारी गवर्नमेंट ने दिया हुआ है तो आप बना सकते हो, ये इस तरीके से रुपीस और 4 करोड़, करेक्ट, ये आंसर हो गया। अब ए का पार्ट सेकंड करते हैं। अब ये सब लाइन बच्चों आपको दिखाने की जरूरत है नहीं, ठीक है ना, दिखाना हो तो आप दिखा भी सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। नाउ अब देखिए 2006 में कितने की सेल है, तो यहाँ से आ जाइए बच्चों, देखिए ये 2006 वाला पॉइंट देखो सारे यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया। अब देखो 2006 में आप आओगे, ये क्या किया हमने, यहाँ से देखो वाई एक्सेस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करी, ये इस तरीके से हम यहाँ पहुँच गए, तो यहाँ पर हमको ये वाला पॉइंट दे के रखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से हम वाई एक्सेस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे देखो ये यहाँ पहुँच जाएँगे, ठीक। यहाँ से लेके आओगे वाई एक्सेस के पैरेलल एक लाइन, जो ग्राफ को जहाँ पे मीट करेगा वहाँ से वाई एक्सेस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, जहाँ हम पहुँच जाएँगे वही हमारा आंसर होगा। हम कहाँ पहुँच गए, 8 पे। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आप देखोगे 2006 में सेल कितनी है, 8 करोड़ की, यानी कि कितना हो जाएगा, rupees 8 crore. Okay correct. उसके बाद स्टूडेंट्स कह रहा है कि what was the sales in 2003, 2003 में कितने का सेल है, तो उसको मैं अलग कलर से करता हूँ यहाँ पर। सो पार्ट बी और पार्ट बी का पार्ट 1 आंसर, चलिए देखते हैं बच्चों, रेड कलर से कर रहा हूं, समझिएगा। 2006 हो गया, हाँ 2003 में आपको चाहिए, 2003 में आ जाओ तो आप क्या करोगे बच्चों, 2003 ये रहा आपका, ठीक है स्टूडेंट्स, ये देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। 2003 और यहाँ से हम क्या करेंगे, वाई एक्सेस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे, ये इस तरीके से, ये ग्राफ को जहाँ पे मीट करेगा, ठीक है ना, वहाँ से हम क्या करेंगे, वाई एक्सेस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। ये लीजिए, ये यहाँ पे आ गए, ये 7 पे आ रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये कहाँ आ रहा है, 7 पे आ रहा है, ठीक। तो इस तरीके से जो आपका 2003 में सेल हुआ है वो है कितना, 7 करोड़ रुपीस, आपका नहीं कंपनी का हुआ है, ठीक है ना। So rupees 7 crore. Okay now second बच्चों देखिए, सेकंड क्या हो जाएगा आपका, 2005 में वो सेल। अब यहाँ पे देखिए एनसीईआरटी में शायद पीछे कुछ गलती है, 8.5 करोड़ से अप्रॉक्स आ रहा है कहीं पे आंसर ना गलत आ रहा है, वो गलती से मिसप्रिंट हो गया, इसको इग्नोर करो आप। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप आओगे 2005 में आ गए, ठीक है स्टूडेंट्स, और 2005 में क्या हुआ, आपने क्या किया, वाई एक्सेस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे, ये इस तरीके से, ये ग्राफ को जहाँ पर मीट करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ये वाले पॉइंट पे, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, वाई एक्सेस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, ये लीजिए, ये यहाँ पे, ओके। नाउ अब ये कहाँ पर मीट कर रहा है, 10 पे, ओके, तो कितना आ जाएगा, 10 करोड़। 2005 में कितना सेल हुआ, 10 करोड़ का, ओके। सो आ जाइए यहाँ पर पार्ट 2 का आंसर होगा रुपीस 10 करोड़, और यहीं पर एनसीईआरटी में शायद इसी का आंसर 8.5 लिखा हुआ है अप्रॉक्स, है ना, तो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, इग्नोर करो। अब देखो बच्चों, कह रहा है compute the difference between the sales in 2002 and 2006, ठीक है, तो 2006 और 2000, 2002 और 2006 की सेल्स में हमको डिफरेंस निकालना है। तो बच्चों ध्यान से चेक करो, 2002 में कितने का सेल हुआ, जाके चेक करिए, अभी अभी हमने आंसर लिखा है 2002 में 4 करोड़ का, आप देख भी सकते हो 2002 में 4 करोड़ का, ठीक, तो 2002 में 4 करोड़ का सेल हुआ था।
रुपीज फोर करोड़ हमें लिखना चाहिए, है ना। और 2006 में कितने का सेल हुआ है, चेक कर लीजिए, 2006 में कितने का सेल हुआ है, 8 करोड़ का। ओके, सो 2006 में कितने का हुआ है, रुपीज 8 करोड़ का, करेक्ट। अब इसका डिफरेंस निकाल लेंगे तो डिफरेंस कितना आ जाएगा बच्चों, बहुत आसान है, डिफरेंस इज इक्वल्स टू, अब मैं एक बात बताना चाहता हूं सभी बच्चों को, ध्यान सुनिएगा, डिफरेंस हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू होता है। कॉपी में नोट लगाओ, क्या बता रहे हो सर, कॉपी में पहले नोट लगाओ। देखो, difference is always absolute value. ये सर क्या बात है बच्चों, देखिए difference is always absolute value. अब मेरी बात ध्यान सुनो, देखो बात समझो। हमने कहा कि भाई आप एक काम करो, 4 का और 6 का डिफरेंस निकालो। हमने आपको दो नंबर दे दिए, 4 और 6 का डिफरेंस निकालो। अब दो तरीके हैं, पहला तरीका क्या है कि आप बोलोगे सर देखो सर 4 माइनस सिक्स कर लो, भाई कर सकते हो, मर्जी आपकी, आप डिफरेंस ही तो निकाल रहे हो, तो आंसर माइनस टू आ जाएगा। देख लो 6 बड़ा है, 4 माइनस टू, ठीक, तो यहाँ पे क्या है 6 आपका बड़ा है तो 6 का साइन माइनस माइनस आएगा, माइनस टू आएगा, ठीक। और दूसरा तरीका ये है कि आप बोलोगे नहीं नहीं सर हम एक काम करेंगे सर, हम ना बड़े नंबर में से छोटे वाले को माइनस करेंगे। बड़े नंबर में से बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एक बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक। आप क्या करोगे, बड़े में से छोटे वाले को माइनस करोगे, क्या आ जाएगा, प्लस टू आ जाएगा, यानी कि टू आ जाएगा, ठीक है ना। तो अब मेरी बात ध्यान सुनो, अगर कभी भी आपको उसने बोला है कि डिफरेंस निकालना है, ध्यान से सुनिए, अगर कभी भी उसने क्या बोला है डिफरेंस निकालना है किसी भी सवाल में मैथ्स में, ठीक, तो आपको ना एब्सोल्यूट वैल्यू लेना है। ये क्या बात होती है सर, सुनो, आप चाहे छोटे वाले में से बड़े वाले को सब्ट्रैक्ट करो, आप चाहे बड़े वाले में से छोटे वाले को सब्ट्रैक्ट करो, भाई अगर आप छोटे वाले में से बड़े वाले को सब्ट्रैक्ट करोगे नेगेटिव आ जाएगा, बड़े में से छोटे करोगे पॉजिटिव आ जाएगा। आ चाहे जो भी जाए, आप इसका मॉड ले लो, मॉडुलस कर लो आप इसका, ठीक है। मॉडुलस का मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू ले लो, ठीक है। आप इसका क्या करोगे, मॉडुलस वैल्यू लोगे। ये क्या होता है सर, कुछ नहीं है सर, इस पे मॉड लगा दो, ठीक, यानी कि माइनस टू का जो मॉड है वो टू आ जाएगा और टू का जो मॉड है वो भी टू आ जाएगा। कुछ नहीं करना है, जो आंसर आ गया उसको पॉजिटिव कर दो, बस, कोई दिक्कत नहीं है। यही बात मैं आपसे नोट में लिखवा रहा हूं, difference is always absolute. Absolute का मतलब ये है बच्चों कि आपको हमेशा पॉजिटिव वैल्यू लिखना है, बस, कुछ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नेगेटिव आ जाए पॉजिटिव आ जाए उससे मतलब नहीं है। तो अब दो बच्चों ने आंसर निकाला, एक ने बोला sir four minus six minus two आ रहा है मेरा डिफरेंस, एक ने सिक्स माइनस फोर, तो उसको बोलो कि भाई देखो डिफरेंस एब्सोल्यूट होता है, डिफरेंस तो डिफरेंस होता है ना। एक बात बताओ, इधर फोर टॉफी रखी है, उधर सिक्स टॉफी रखी है, तो बताओ कितने का डिफरेंस है। ये वाली टेबल पे फोर और ये वाली टेबल पे सिक्स नंबर ऑफ टॉफीज रखी है, इस पे फोर इस पे सिक्स। तो अब आप चाहे फोर माइनस सिक्स कर लो तो माइनस टू टॉफी तो बोलोगे नहीं, टू टॉफी बोलोगे ना। अब आप चाहे सिक्स माइनस फोर कर लो, ठीक है ना, तो आपको टू टॉफी ही बोलना है, यानी कि ये डिफरेंस हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू होता है। कॉपी में नोट लगाइए। अब एक बात मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्चों, मैंने आपको जब लाइन ग्राफ्स पढ़ाए थे तो मैंने आपको क्या बताया था, मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई थी, अगर आपको याद हो।
यहां पर भी ये बात मैं एक बार फिर से रिवाइज कराऊंगा आपको, ध्यान से सुनिए। मैंने आपको बताया था क्या कि डिफरेंस जब निकाला जाता है किसी भी चीज का लाइन ग्राफ में, ये कॉन्सेप्ट कहां पर है, in line graphs, in line graphs. बच्चों ध्यान से सुनिए, मैंने आपको बताया था लाइन ग्राफ में अगर आप डिफरेंस निकाल रहे हो तो डिफरेंस का मैंने आपको बताया था फॉर्मूला क्या, हमेशा क्या करना है, final quantity minus initial quantity, यही बताया था मैंने आपको, फाइनल माइनस इनिशियल क्वांटिटी। क्या बात कर रहे हो सर, आइए बताते हैं आपको एग्जांपल के तौर पे, आ जाइए जरा। अब जैसे यही इसने हमसे पूछा है कि डिफरेंस बताओ, तो फाइनल ईयर कौन सा है 2006 और इनिशियल कौन सा है यहां पर 2002। भाई सीधी साफ बात है ना, देखो बच्चों इनिशियल मतलब जो पहले आता है, फाइनल मतलब जो बाद में आता है। इतने तो आप भी पढ़े लिखे हो, 2002 पहले आया होगा, 2006 बाद में आया होगा, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, फाइनल सेल में से बच्चों, फाइनल में से हम इनिशियल माइनस करेंगे, ठीक है ना। क्या करोगे सर? सर फाइनल क्वांटिटी में से सर इनिशियल माइनस करोगे? यस सर करेंगे सर, देख लीजिए। तो फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनल 2006 में सेल कितनी थी 8 करोड़, इसमें से आप माइनस करोगे 2002 में जो sales थी वो इनिशियल थी ना, फाइनल माइनस इनिशियल कितना था 4, 8 माइनस 4। मेरी बात ध्यान सुन लेना, आंसर कैसा आ रहा है पॉजिटिव, यस सर। तो अगर आपका डिफरेंस पॉजिटिव आ रहा है, वैसे तो डिफरेंस हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू ही लिया जाता है, ठीक है, लेकिन आंसर अगर पॉजिटिव आ रहा है करने से ही, फाइनल माइनस इनिशियल करने से आंसर अगर पॉजिटिव आ रहा है सर, तो इसका मतलब क्या है, क्या है, इंक्रीज हो रही है वो चीज, वो चीज क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। मतलब समझो, मतलब अगर हम 2000, यहां पे बच्चों क्वेश्चन समझिएगा, अभी मेरा आंसर कैसा आ रहा है पॉजिटिव, यानी कि sales इंक्रीज कर रही है। अगर हम किसको कंपेयर करें 2002 के कंपैरिजन में 2006, 2002 से 2006 को अगर हम कंपेयर करें, ओनली 2 इयर्स की सेल को अगर हम कंपेयर करें, देख लो 2002 में सेल है कितनी 4 करोड़ और 2006 में सेल कितनी है 8 करोड़, ठीक है ना। तो इंक्रीज ही तो हो रहा है एक तरीके से, पहले सेल होती थी उसकी 2002 में ओनली 4 करोड़, 2006 में क्या हो गई है 8 करोड़, तो इंक्रीजिंग नेचर है इसका, सेल इंक्रीज हो रही है। 2006 में सेल 2002 के कंपैरिजन में इंक्रीज हो गई, ये बता रहा है ये जो एब्सोल्यूट वैल्यू, मतलब ये जो डिफरेंस अगर पॉजिटिव आ रहा है, ठीक। आ जाओ जरा नेक्स्ट पेज पे। तो अगर आपने ये किया क्या फाइनल माइनस इनिशियल, और अगर आपका आंसर पॉजिटिव आ गया तो इसका मतलब क्या है, sales are increasing. अब जरूरी नहीं है कि sales हो, कुछ कोई भी क्वांटिटी हो सकती है। वाई एक्सेस पे अभी तो इस क्वेश्चन में sales लिखी हुई है, ठीक है बच्चों, यहां टेम्परेचर भी आ सकता है, तो जो भी आ रहा होगा यहां पर वेट भी आ सकता है, यहां weight is increasing, temperature is increasing, sales is increasing आप लिख सकते हो, ठीक है ना। ये बात मैंने आपको पढ़ाते टाइम भी बताई थी। और ध्यान से सुनिए, अगर आपका डिफरेंस कभी नेगेटिव आ गया, ध्यान सुनो, अगर आपका डिफरेंस कभी नेगेटिव आ गया तो लेना तो आपको एब्सोल्यूट वैल्यू है, लेकिन ये नेगेटिव साइन क्या बताएगा, ये नेगेटिव साइन बताएगा कि sales are decreasing.
Sales are decreasing. जैसे कि सर एग्जांपल दे दो इस एग्जांपल में, आइए हम आपको यहाँ पर एग्जांपल देते हैं, यहाँ पर आ जाइए बच्चों, ध्यान से चेक करो। अगर मैं, मैं अपनी तरफ से क्वेश्चन बना रहा हूं, अगर मैं कंपेयर करूं 2005 की सेल और 2006 की सेल के बीच में, ठीक है ना, कहां पे अगर मैं कंपेयर करूं 2005 की सेल एंड 2006 की सेल के बीच में अगर मैं कंपैरिजन करूं, 2005 की सेल कितनी थी देखो जरा, 2005 की थी 10 करोड़, कितनी थी 10 करोड़, सीआर लिख दे रहा हूं समझ जाना। और 2006 की सेल कितनी थी, 2006 की थी 8 करोड़, आप देख सकते हो 2006 की कितनी थी 8 करोड़। ओके, तो इसका अगर आप डिफरेंस निकाल रहे हो, ध्यान सुनो, इसका अगर आप डिफरेंस निकाल रहे हो तो क्या करोगे, फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल कौन सा ईयर है 2006, 2006 में सेल कितनी 8, तो फाइनल और माइनस इनिशियल सेल कितनी है 2005 में 10 करोड़, तो 8 माइनस 10 करोगे आंसर क्या आ रहा है माइनस टू करोड़, कितना आ रहा है माइनस टू सी आर आ रहा है। सुन लो ध्यान से, इस बार डिफरेंस नेगेटिव आ रहा है, तो डिफरेंस आपको एब्सोल्यूट ही लेना है, डिफरेंस फाइनल माइनस इनिशियल से निकालते हैं, ठीक, डिफरेंस आपको एब्सोल्यूट ही लेना है। मतलब अगर आपसे दो सवाल पूछूंगा मैं, पहला सवाल मैंने कहा कि 2005 2006 में कितने का डिफरेंस है बताओ सेल में, तो आप बोलोगे सर 2 करोड़ का है, मैं कहूंगा ठीक है, तो मैं पूछूंगा माइनस टू करोड़ क्यों आ रहा है तुम्हारा, तो बोलोगे देखो सर डिफरेंस तो 2 करोड़ का ही है, माइनस साइन ये दिखा रहा है कि सेल डिक्रीज कर रही है। कब, 2006 में, किसके कंपैरिजन में, 2005 के कंपैरिजन में। तो ये बात है बच्चों, ध्यान से चेक करिएगा, 2006 में सेल डिक्रीज हो गई, पहले कितनी 10 करोड़ से डिक्रीज हो गई कितनी हो गई 8 करोड़, तो 2 करोड़ का डिक्रीमेंट आया है, ठीक, ये देखिए तभी माइनस आ रहा है, बस यही मैं आपको पढ़ाना चाहता था। अब कंक्लूजन सुनो, डिफरेंस निकाल लो फाइनल माइनस इनिशियल करके, और कुछ बच्चे यहाँ पे ऐसे भी करते हैं, आपके स्कूल में कराया हुआ, 10 माइनस एट कर दोगे ना भाई तब भी सही है, आंसर 2 आएगा, लेकिन दिमाग लगाओ ना, अगर आप इस रूल को फॉलो करोगे क्या, फाइनल माइनस इनिशियल करोगे, ठीक, तो आंसर से तुम्हें यह पता चल जाएगा, डिफरेंस तो तुम एब्सोल्यूट वैल्यू लोगे, आंसर अगर पॉजिटिव आया तो सेल्स इंक्रीज कर रही है, आंसर अगर नेगेटिव आया तो सेल्स डिक्रीज कर रही है। अगर इंक्रीजिंग नेचर का आ रहा होगा, यानी कि अगर डिफरेंस पॉजिटिव आ रहा होगा तो ग्राफ उठता हुआ नजर आ रहा होगा इंक्रीजिंग नेचर का, ठीक, और अगर आपका जो है डिफरेंस नेगेटिव आ रहा होगा तो ग्राफ डिक्रीजिंग ट्रेंड में होगा, ऐसे गिर रहा होगा ग्राफ, ये देखिए, यानी कि टाइम बढ़ता चला जा रहा है लेकिन सेल डिक्रीज होती चली जा रही है। और अगर डिफरेंस जीरो आ गया, ध्यान सुन लीजिए, डिफरेंस जीरो आ गया तो ये सेल्स ऐसे कांस्टेंट होंगी, यानी कि जो लाइन आ रही होगी, हालांकि यहां पर तो नहीं दिया, ये लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी, ठीक, पहले भी पढ़ाया था, एक बार फिर से बता दिया। अब आते हैं हम अपने सवाल पे। तो इसने हमसे क्या पूछा था, compute the difference between the sale in 2002 and 2006। तो इसका आंसर यहीं पे लिख लेते हैं बच्चों। तो डिफरेंस जो मेरा आ रहा है 2002 और 2006 में कितने का है, प्लस फोर करोड़ का है ना, कितने का आ रहा है 4 करोड़। और अगर आपकी 4 करोड़ रुपीज 4 करोड़ मुझे करना चाहिए, ठीक। और बच्चों ध्यान से सुनिए, अगर आपकी मर्जी कर रही है ना तो आप एक काम और कर देना, ब्रैकेट में इंक्रीजिंग लिख देना, है ना, 4 crore, rupees four crore, है ना। और ब्रैकेट में क्योंकि आंसर प्लस में आ रहा है इसलिए इंक्रीजिंग सेल है, इंक्रीज हो रही है, ठीक है ना, समझ गए। अब अगले सवाल में देखते हैं, कह रहा है इन विच ईयर, ये अच्छा सवाल है पार्ट डी, कह रहा है in which year was the greatest difference, ध्यान से सुनिएगा क्या कह रहा है, कह रहा है in which year was the greatest difference between the sales as compare to its previous year. In which year यानी कि कौन सा साल ऐसा था, ध्यान सुन लो, कौन सा साल ऐसा था जब आपको ग्रेटेस्ट डिफरेंस मिला सेल के बीच में as compare to the previous year, यानी कौन सा साल ऐसा था जिस साल में आपको उसके पहले वाले साल के कंपैरिजन करने से ज्यादा डिफरेंस मिल रहा है सेल का। अब वो सेल्स इंक्रीजिंग नेचर की हो या डिक्रीजिंग की, उससे आपको मतलब नहीं है। तो सर क्या करोगे, अब देखिए आपको दिखाते हैं क्या करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखो बच्चों स्टार्टिंग से चलो, सबसे पहले आप 2003 को कंपेयर करो, समझो ना भाई, देखो एक बात बताओ, 2002, 2002, 2002 से पहले तो कोई ईयर है ही नहीं है, तो 2002 का कंपैरिजन तो आप किसी से कर ही नहीं पाओगे ना, उसके पहले वाले ईयर से करना है कंपेयर आपको। 2002 का कंपेयर आप 2001 से नहीं कर सकते हो सर, क्योंकि 2001 तो दिया ही नहीं हुआ है। तो अब आप स्टार्ट कैसे करोगे, 2003 का कंपेयर करोगे किसके साथ, 2002 के साथ, फिर आप 2004 का कंपेयर करोगे 2003 के साथ, फिर आप 2005 का कंपेयर करोगे 2004 के साथ, फिर आप 2006 का कंपेयर करोगे 2005 के साथ, बस खत्म, स्टॉप कर देंगे और देख लेंगे कौन से ईयर में, मतलब कौन से ईयर का जो डिफरेंस है उसके प्रीवियस वाले से सबसे ज्यादा आ रहा है। अब ये बात आपको करके तब समझ में आएगी, ऐसा नहीं समझ में आएगा, ठीक है ना। तो एक काम करो बच्चों, देखो हम्म, सबसे पहला काम 2003 को कंपेयर करो 2002 से, ठीक। सो क्या ये सब आंसर्स बच्चों मैं रब कर दूं इसको, आप समझ जाओगे, ठीक है। वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा क्योंकि मुझे थोड़ी जगह चाहिए, नोट कर लोगे। चलो देखो, सबसे पहला हमने काम किया फर्स्ट 2002 का कंपैरिजन किया किसके साथ, 2003 के साथ, ठीक। चलो बताओ 2002 2003, ठीक। 2003 में सेल कित-, 2002 में सेल कितनी है, 4 करोड़, है ना। तो अब मैं लिख दे रहा हूं, आप समझ जाना बस। 4 करोड़, अब एक 4 करोड़ है, और 2003 में कितनी है, वन, अ, कितना है यहाँ पे, 7 है ना, सही है। और यहाँ पे 9 था और यहाँ कितना था, 11 था, ठीक है। अब 2003 में कितना आ गया, 7 आ गया। अब इसका डिफरेंस निकालो, तो डिफरेंस जब आप निकालोगे तो मर्जी है आपकी, आप भाई आप बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस कर दो, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन तरीका क्या है, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक। तो फाइनल माइनस इनिशियल यानी कि सेवन माइनस फोर कितना आ जाएगा, 3 करोड़ का डिफरेंस, ठीक। नंबर 2, अब आप कंपेयर करोगे 2003, अब आप कंपेयर करोगे 2004 को 2003 से, तो 2003 में sales कितनी है और 2004 एंड लिखा हुआ है, ठीक है ना, 2004 में सेल कितनी, जाके चेक करो, 2003 में कितनी थी 7 करोड़ और 2004 में कितनी है, 2004 में 6 करोड़, ठीक है। अब ध्यान सुनो, अब आपने डिफरेंस निकाला, ठीक, डिफरेंस फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि 6 माइनस 7 करोगे, आंसर कितना आ रहा है माइनस वन। अब मेरी बात ध्यान सुनो, मैंने क्या कहा था, एब्सोल्यूट वैल्यू ले लो, तो आप एब्सोल्यूट वैल्यू ले लो, ठीक है ना, माइनस वन को आपने वन लिख दिया, तो ये एब्सोल्यूट वैल्यू यानी कि डिफरेंस कितना आ रहा है ओनली वन का। अब माइनस साइन क्या दिखा रहा है कि सेल डिक्रीज हो रही है, जाके चेक कर लो 2003 से 2004 ग्राफ कैसा आ रहा है, डिक्रीजिंग नेचर का आ रहा है, यानी कि सेल डिक्रीज हो रही है, ठीक। अब आप आ जाओ नंबर थर्ड, ठीक, तो नंबर थर्ड में आप कंपेयर करोगे किसको, 2003 को 2000, सॉरी 2004 को 2003 से कर दिया, किसी ईयर को उसके पहले वाले से कंपेयर करना है, ठीक, यानी कि इस ईयर में इसके कंपैरिजन में एक करोड़ का डिक्रीमेंट आया है सेल का, ठीक। अब इस ईयर में इस ईयर को इससे कंपेयर करो 2005 को 2004 से, ठीक, यानी कि 2004 में सेल कितनी थी और 2005 में सेल कितनी थी, 2004 में कितनी थी बच्चों, जाके चेक करिए 6 करोड़, ओके, और 2005 में कितनी थी, 2005 में कितनी थी 10 करोड़, ओके। तो अगर आप यहां पर डिफरेंस निकालोगे तो फिर से वही बात है बच्चों, difference 10 minus six final minus initial, यानी कि 10 माइनस सिक्स आप करोगे तो कितना आ रहा है बताइए, 4 आ रहा है, सही है, 4 करोड़ आप समझ जाना, यूनिट में नहीं लिखना, आप सब जगह लिख देना है ना, 4 3 करोड़, सी आर का मतलब करोड़, ठीक है, 1 करोड़। और यहां पर देखो आंसर क्योंकि मेरा पॉजिटिव आ रहा है डायरेक्टली, इसलिए एब्सोल्यूट वैल्यू तो 4 होगी, लेकिन प्लस फोर आ रहा है, 10 minus six plus four, plus four क्या दिखा रहा है, सेल इंक्रीज हो रही है, आप देख सकते हो 2004 से 2005, 2004 से 5 के बीच में ग्राफ कैसा है, इंक्रीजिंग नेचर, ये ग्राफ कैसा है, इंक्रीजिंग नेचर है, ठीक है ना। चलो अब आप आ जाओ फोर्थ पार्ट में, ठीक, तो फोर्थ में आप क्या करोगे, यहाँ पे आप 2006 को कंपेयर करोगे 2005 से, यानी कि 2005 में कितनी थी सेल और 2006 में कितनी थी सेल, ठीक, तो 2005 में थी आपकी कितनी 10 करोड़, मैंने आपको बताया, ठीक, और 2006 में कितनी थी वहां मैंने आपको करके भी दिखाया है, 2006 में कितनी आ गई 8, ओके, 8 करोड़। डिफरेंस निकालोगे तो डिफरेंस कितना आ जाएगा, फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि 8 माइनस 10 कितना आ जाएगा, माइनस टू, माइनस साइन क्या दिखा रहा है कि सेल डिक्रीज हो रही है, तो 2005 से 6 कंपेरिजन में डिक्रीज हो रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एब्सोल्यूट वैल्यू ही लेंगे, माइनस टू को प्लस टू बना लेंगे, लेकिन माइनस साइन क्या बता रहा था मैंने आपको बता दिया। अब आप चेक करो बच्चों, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, कब आपको सबसे ज्यादा डिफरेंस मिल रहा है बताओ, सबसे बड़ा नंबर कौन है, क्या 3 है, ये 1 है, 1 3 1 से बड़ा है, क्या 4 है या 2, 4 है, 4 सबसे बड़ा डिफरेंस है, 4 क्या है, सबसे बड़ा डिफरेंस है। ओके स्टूडेंट्स, 4 से बड़ा कोई डिफरेंस आ ही नहीं रहा है, 2 4 से छोटा है, इसको नहीं लेंगे।
थ्री को नहीं लेंगे क्योंकि थ्री फोर से छोटा है, आपको ग्रेटर डिफरेंस देखना है, वन फोर से छोटा है, तो बस ये देखिए। अब यहाँ से आप कमेंट करोगे, क्या कमेंट करोगे? 2005 को आप कंपेयर कर रहे थे किससे? चार से। सर चार को पाँच से नहीं कंपेयर कर रहे, ना ना ना, 2005 को कंपेयर कर रहे हैं 2004 से, क्योंकि हमको बोला 2005 बाद में आएगा और हमको बाद वाले किसी नेक्स्ट वाले ईयर को उसके पहले वाले से कंपेयर करना है। तो 2005 को कंपेयर कर रहे हैं 2004 से, क्योंकि उसने बोला ना in which year was there a greater difference the sale as compare to its previous year. तो ये हो गया 2004, क्या हो गया आपका previous year, previous किसके प्रीवियस है ये? 2005 के प्रीवियस, 2005 से पहले आ रहा है, 2005 को इससे कंपेयर करना है, ठीक है ना। तो आंसर आपका क्या होगा? 2005, क्योंकि वो क्या मांग कर रहा था आपसे, वो कह रहा था वो वाला ईयर बता दो ना कि जिस ईयर में आपको क्या मिलेगा, ग्रेटेस्ट डिफरेंस मिलेगा एज कंपेयर टू प्रीवियस, ठीक है ना। तो कौन सा ऐसा साल है जब हमको ग्रेटेस्ट डिफरेंस मिल रहा हो उसके पहले वाले साल के कंपेयर से कंपेयर करके, ठीक है। तो 2005 में ऐसा हो रहा है, ठीक है ना, 2006 में नहीं हो रहा है ऐसा, क्योंकि 2006 का 2005 से करोगे तो अच्छा। मैं बताना बस ये चाहता हूँ बच्चों कि आपको आंसर यहाँ से मिलेगा अपर लिमिट से, ये लोअर हो गई ये अपर हो गई, लोअर अपर छोड़ो आप, जो बाद वाला साल है ना वहाँ से मिलेगा। मतलब समझो अगर इसी सवाल में हमसे ये पूछता कौन सा साल ऐसा है जिसमें सबसे कम डिफरेंस हमको सबसे कम डिफरेंस मिला है प्रीवियस वाले से कंपेयर करने पे, तो पता क्या आंसर आता, सबसे कम डिफरेंस यहाँ पे मिल रहा है आपको, और डिफरेंस सबसे कम या सबसे ज्यादा आप माइनस प्लस को देख के नहीं बताओगे, साइन को आप एब्सोल्यूट वैल्यू लेके बताओगे। सबसे कम एब्सोल्यूट वैल्यू कौन सा है, वन। तो सबसे कम अगर पूछता है ना, सबसे कम डिफरेंस कहाँ मिल रहा है उसके प्रीवियस वाले से, तो हम आंसर में क्या बताते, 2004, 2003 नहीं बताते, क्योंकि 2004 को 2003 से आप कंपेयर कर रहे हो, तो आंसर में ये आएगा, ठीक है ना। अब I think आपको समझ में आएगा। कुछ बच्चे इसका सोच रहे होंगे आंसर 2004 टू 2005, यहाँ कोई इंटरवल नहीं चल रहा है, आपको एक साल दे दिया है, उसके प्रीवियस वाले से उसको कंपेयर करना है, सबसे ग्रेटेस्ट डिफरेंस कब आ रहा है वो तो आपको बताना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इन which year, तो हम बताएँगे in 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 year 2005, in year 2005, in year 2005 was the greatest difference between the uh, there was there was the greatest difference between the sale as compared to its previous year, और ब्रैकेट में इस previous year को भी लिख दोगे, ये previous year कौन है, फोर है। और अगर आपको पूछता कि सेल इंक्रीमेंट आ रही है, मतलब सेल में इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, जो ग्रेटर डिफरेंस है कैसा डिफरेंस है, तो जवाब है ये कैसा डिफरेंस है, पॉजिटिव डिफरेंस है, यानी कि 2004 से 2005 के बीच में sales इंक्रीज हो रही है, ग्राफ का ट्रेंड कैसा है, इंक्रीजिंग है। ओके स्टूडेंट्स, तो I think आपको सारी बातों के जवाब मिल गए होंगे, नोट कर लीजिए।